नमस्कार समय साक्ष के राज्य स्थापना दिवस विशेशकार इक्रम में आपका स्वागत है उत्रा खंड बनने के बाद क्या मिला, क्या मिलना चाहिए था उत्रा यूपी से अलग होने के बाद क्या जो मूल भूत्स विदायें हमको चाहिए थी जिसके लिए जंग हुई थी, क्या उस जंग का कोई परिणाम हमको मिला इन सब को पे चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद है अभी पदम स्री लिलाधर जगूर जी सिक्षक रहे हैं, साइत्यकार हैं, नाटक कार हैं, आर्मी में भी रहे सर सम चर्चाए करते हैं सर सबसे पहले आपसे ये सवाल पूछना चाहिए कि जो प्रिथक राज्य होता है, उसके क्या फाइद होते हैं, क्या इनी फाइदों के लिए उत्राखंड की लड़ाई भी हैं, देखे, प्रिथक राज्य तो कोई खराब बात नहीं है, पर सवाल यह है कि प्रिथक राज्य की अवधारना आप किस तरह से बनाते हैं, भोग तो उत्रप्रदेश में होते हुए बुराई क्या देखी गई बुराई ये देखी गई कि पहाड दूर बहुत है दूरी बहुत है पहाड के लोगों की और राजधानी की इसलिए लोग लखनो जाकर बहुत परदेश जैसा महसूस करते थे अब वो ठीक है कि उत्रप्रदेश के कुछ लोगों को परदेश ना लगता हो लखनो लेकिन पहाड के लोगों को परदेश लगता था और असुधा फिर किसी की अपनी ऐसी भी अवस्ता कि वो जा सके लखनो ना जा सके इतनी दूरी तै करना ये बड़ा मुश्किल काम था इ और प्रिथक राज्य के लिए यही एक मात्र रास्ता जो चुना गया कि प्रिथक राज्य सीधा संपूर्ण राज्य बना दिया मेरी समझ से अगर ये पहले केंदर शाशित राज्य बनता तो ज्यादा अच्छा होता क्योंकि केंदर शाशित राज्य में कम से कम इतना तो चमकाने की जो होड़ मची हुई है वो खतम हो जाती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ उतरप्रदेश से अलग होना था तो इसका सुरूप कुछ नया बनना चाहिए था जो अभी बना नहीं है और उसके लिए दोशी हम भी है जनता भी है उन्होंने राज्य के लिए आंदोलन कि नहीं कर रहे हैं कैसा होना चाहिए राज्य उसके लिए आंदोलन होना चाहिए था और राज्य को एक नई परिभाशा में गढ़ते लोग ये राज्य नेताओं का भी काम था कि वो एक नया राज्य बना के दिखाते यहां सबसे पहले मुख्यमंतरी बने स्वामी जी उसके बाद आज नव मुख्यमंतरी हो चुके हैं स्वामी जी से स्वामी जी आये तो राज्य का कोई स्वरूप नहीं था वो प्रतम मुख्यमंतरी की भेट चड़ गए याने उन्होंने पहले मुख्यमंतरी को जो कश्ट उठाने पड़ते हैं वो उठाए और उनको तो सोभाग था कि तोलिया साब जैसे चीफ सेकेटरी थे उन समय या सेकेटरी मिल गए उनको ये की योग्य सेकेटरी और उन्होंने वो पहाड को ज़्यादा जानते थे तोलिया साब पहाड को ही नहीं जानते थे पहाड के व्यक्ति को भी जानते थे व्यक्ति से अभी प्राए मेरा सा शादाने बेक्ति उनके सामने जाता, तो वो समझ जाते थे एक किस कि अलाके का है, उसकी बूली, भाषा पहनावा, उसका उठने बैटने का ृढव, उससे वो किसी जिले का पत्थर भी पहचानते थे कि ये किस जिले का है. तो इतनी सुख्ष्च जांकारी हूनी कि चाहिए किसी भी शाशक को अपने प्रदेश वासिओं के बारे में जैसे कहा जाताथा कि जो हमारे सिडियर लीडर थे उस समय पर UP के समय पर वो नहीं चाहते थे कि उत्राखंड का निर्मान हो नहीं चाहते थे कि यूपी से उत्राखंड अलग हो आपको क्या लगता है कि उत्राखंड जो अलग हुआ है उसके बाद कुछ बेतर हुआ है उत्राखंड में या जैसे यूपी में थे वो ज्यादा बेतर था देखे बेहतर इतने ही हुआ है कि अपने टांसफर रुकवाने और टांसफर करवाने के लिए लखनों नहीं जाना पड़ता है तो नजदीक है लोगों के लेकिन कुमाओं वालों को इस बात के शिकायत है कि देरदून तो बहुत दूर है तो चलिए आप नई राजधानी बन केंदर में नहीं रही है राजधानी कहीं भी हो सवाल संसाधनों का है कि आप कैसे संसाधनों को जनता तक पहुचाते हैं वो तो कहीं से भी पहुचाए जा सकते हैं उसके लिए केंदर में राजधानी हो या किनारे राजधानी हो इससे कोई फरक नहीं पड़ने वाला जो पानी की इस्थिती है वो और भी बत्तर है पानी की इस्थिती यह है कि गाउं में अभी भी लोग अपने पुराने धारे और पन्यारे से ही लाते हैं पानी नल पहुंचे नहीं है लोग गरों तक एक किसी गाउं में पहुंच गया हो ठीक है लेकिन आप मुस्तली सब गाउं क सर्वे करें तो आप पाएंगे कि वहां नल नहीं है लोग अपना पारंपरिक धारे पे जाते हैं वहां से पानी लाते हैं तो ये जो इस्थिती है ये पानी के मामले में भी अच्छी नहीं है जंगल में आग लगती है तो यहां सबसे बड़ा कांड हो जाता है सबसे बड़ा कांड इसले हो जाता है कि जंगल में आग बुझाने के साधन नहीं है हमारे पास ऐसे टेकनलोजी भी नहीं है कि हवाई आज उड़ाए हेलिकाटर उड़ाए गैस पेंकी और आग पर काबू पाया वो भी नहीं है वो क्यों नहीं है हमने क्या सोचा उसके विकल्प के रूप में बड़ी सहजता से आप आग बुझा सकते थे जंगलों की अगर जंगलों में जो छोटे छोटे नाले हैं छोटे छोटे धारे हैं जो पानी आता है छोटे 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 नदिया हैं उन पर एक चेक डैम बनाए दे जाएं छोटे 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 बांध बनाए जाएं छोटे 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 तालाब बनाए जाएं और जब कभी अगनी कांड होता है वहां से पानी की बहुचार की जाए तो आग बुच जाएगी लेकिन ऐसी कोई विवस्था आग बुचाने वाली जंगल बचाने वाली एक नई योजना बननी चाहिए अलग से और जल बचाने वाली जंगलों में जलकंड बनाने वाली योजना होनी चाहिए क्योंकि जंगलों में केबल सिचाई के लिए पानी नहीं चाहिए आग बुचाने के लिए पानी चाहिए और आग बुचाने से हमारी यात्रा भी फेल हो जाती है क्योंकि कोहरा भर जाता है और हमारे यहां आने वाला परियाटक दुखी रहता है उसको आस्मान में नहीं दिखाई देता है नीले रंग के आस्मान देखने लोग आते हैं यहां विदेशों में जाईए नीला दिखता है आस्मान यहां देखें तो हर वक्त धुएं से आचा दित रहता है आस्मान आज कल तो आग नहीं लगी भी है लेकिन फिर भी को रहा है क्यों है यह ट्रैफिक का है ट्रैफिक का भी और गाडियों का यातायात का कोई नया स्वरूप नहीं आया है राज्य में यह एक पुराने चेहरे वाला उत्तर प्रदेश अगर कुछ नया घटित हो रहा है वहां तो उत्तर प्रदेश का जो पुराना मुखोटा है पुराना चेहरा है वह इस राज्य का चेहरा है वह इस राज्य को आप देख सकते हैं पुराने उत्तर प्रदेश के रूप को अगर कहीं देखना है जाकर के तो आप उतरकंड आईए पुरान उतर प्रदेश देखिए अघर नए सुरूप की बात करे तो आपके इसाब से क्या नया सुरूप अब तक उतरकंड में कुछ नया शुरूप दिखाया आपको वही है तो मैं आप से भी पूछांत चाहता हूँ आप तर्वें हम पत्रकार हैं भई आप आपने क्या देखा आपने यही देखा ना कि मान लिए एक नई सड़क बन रही बद्रिनाथ के लिए और गंगोत्री के लिए वो भारत सरकार बना रही है वो यहां की सरकार नहीं बना रही है तो यहां की सरकार की सड़कें तो गाउं में बननी चाह हम क्या मुखेव अंत्री जी ये बता सकते हैं कि धंगन गाओं कहां है कि और धंगन गाओं के लिए क्यों नहीं गए आज तक कोई रोड क्या बता सकते हैं कि तोली सेड का स्कूल इंटर कालेज मोटर से बंचित क्यों है वहाँ टीचर क्यों नहीं जाते हैं लमगाओं में लोग बीमार क्यों हैं क्योंकि डॉक्टर ही नहीं है हॉस्पिटल नहीं है सेम मुखेम जो प्रताबनगर ब्लॉक का उपर इक शेत्र है मैं जहां कर रहने वाला हूँ मैं वहीं का उधारन दे सकता हूँ मोटर आपने ऐसी जगह डाल दिये ठीक है वहां भी मोटर की ज़रत थी आपने रोड बना दी लेकिन उससे अधिकांश गाओं बंचित हो गए जो बंचित गाओं हैं उनके लिए सब रोड क्यों नहीं बन रही है एक संपर्क मार और बनने चाहिए जहां लोग अपने गाड़ियों से जा सके तो हिमाचल को देखिए उन्होंने तो तमाम गाओं में पहुंचा दिये चोटे चोटे गाओं में रोड पहुंचा दिये तो कहा हैं ये सरकार बिलकु सोईवी सरकार है ये जागरत सरकार नहीं है ये सरकार के वल अपना टाइम पास कर रही है बदाई सरकार को और उन्ही साल हो गए उन्ही साल में कितने मुःच्प मंतरी बता रहे थे आप तो विकास कैसे हो गा एक कोई स्थाइब तो नहीं है अब ठीक है कि एक दो आदमे अपना पांच साल पूरा किये नारंदर तिवारी जी और नारंदर तिवारी जी के टाइम पर तो काम हुआ और अब इसमरनी हुआ अद्दूती है काम किया नारंदर तिवारी जी ने कम से कम नानदतिवारी जी के बनाईवी सडकों पर नालिया ही बना दे, सडक पर नालिया नहीं है, बरसात में पानी आता है, वो सडक डूप जाती है अगर हमने देखाया है उतरा खंड में बनने के बाद, पहले मुख्यमंत्री से लेकर अब तक मुख्यमंत्री है, अस्थरता नजरा आई हर किसी को यही भहरा है कि कहीं मुझे मुझे मुख्यमंत्री पर से हना हटाया जा रहा जितना उनका सासनकाल होता है, वो अपने गदी बचाने में अपनी कुर्सी बचाने में लगे रहे तो आप किस तरीके से देख रहे हैं इसको देखे आप मुख्यमंत्री तो तब नहीं हटाये जा सकता अगर वो विकास वादी हो और विकास के लिए निरंतर काम कर रहा हो तो जनता ऐसा ऐसी मूर्ख जनता नहीं है कि उसको उसको गदी से हटाने की बात कोई करे या पार्टियां भी शायद नहीं चाहेंगी कि आपने कुशल मुख्यमंत्री को कोई हटाना चाहें आप कुशल मुख्यमंत्री के पीछे लोग पढ़ते हैं जिसके पास कोई विजन नहीं है कोई दृष्टी नहीं है कोई बहुत नहीं लेना चाहता हूँ इस तरीके से राज्य नहीं चलाय जाता जिस तरीके से जितना रिलेक्टेंटली राज्य को देख रहा है उसका प्रतम व्यक्ति प्रतम व्यक्ति को चाहिए कि उसके पार विजन हो वो दिखाए कि असंभव कारे भी करके दिखाए संभव कारे तो सभी करते हैं असंभव कारे करके दिखाए ऐसी योजनाए बनाए जिसे कि लोग याद रखें कि पहाड की समस्याएं दूर हुई है पुल नहीं है गाओं में साभ गाओं की जो नदिया है वो उनमें बहते हैं, उनके खबरें तक नहीं आती हैं, कितने लोग बह गए इस साल नदियों में, इसका कोई आंकड़ा नहीं, कोई डाटा नहीं है यहां, तो यह डाटा कौन तैयार करेगा, यह तो पत्रकार ता को भी चाहिए पर पत्रकार भी तो वहां जाएगा, ऐसे ज स्रेंट सलाइड के नीचे दव जाएँगे कहीं भूस कलन में, तो इसलिए पत्रकार भी बिचारेगा, खत्रा मॉल नहीं लेना चाते हैं, मैं तो चाहता हूं कि परदेश की जनता परदेश के लोगों की, परदेश के भूगोल को समझा जाए, कि परदेश का भूगोल एक प्रकार का है, कुमाओं की समस्याइं अलग हैं, गढ़वाल की अलग हैं, आप जाओंसार में जाएए, वहाँ की समस्याइं अलग हैं, आप हिमाचल प्रदेश को मौडल के रूप में मान ले, उन्हों ने तो गाउंगाउं सड़क पहुछा दी, यहां सड़क ही नहीं गई ह hospital नहीं गए है गाउं गाउं पानी नहीं गया है और जंगलों की रक्षा के कोई उपकरण नहीं लगे है कहीं यहां तो आफिस में और होटलों में अगने शमन यंत्र नहीं लगे हूए है तो जंगल को क्या बचाएंगे तो अभी कुछ राज्य को बहुत कुछ करना है ये राज्य कुछ नया कुछ कर सके तो राज्य बनने के सार तकता है वरना एक राज्य ये भी है ठीक है अन्ने राज्यों के साथ एक राज्य ये भी है सर जैसे अब बात कर रहे थे तो जो प्लाणिंग बनाने के काम होता है वो अंब अफसर साही यह नोकरशाही का होता है अब पहले सी अब आपका जो प्रत्थम व्यक्ति है जो मुख्य मंत्री है वह उसको विजन दे नोकरही को कि क्या मैं ऐसा प्लान करना हूं मैं मुझे यह प्लानिंग चाहिए तो नोकरशाही देगी बना के लेकिन जब विजन नेता नहीं देगा तो फिर ये नीचे के मातत कर्मचारी कैसे अपना विजन ठोक देंगे उपर वो नहीं हो सकता है ये तो मुख्योंतरी को अपना विजन देना चाहिए सब चीजों के बारे में मुख् कारी है हमारी सुनते नहीं आप किस तरीके से देखता है क्योंकि आप यूपी के समय भी आपने देखा है यहां पर जो पहले चीप सेकर्टरिया भी उनकी भी आपने बात की है नहीं देखे नोकरशाही अपने नेत्रितों से दिसानिर्देश लेती है और अगर नेत्रितों को इच्छा है तो नोकरसाही से दिशा निर्देश लेता है कि वही आप बताईए इस विशे में आपके क्या विचार है अगर ऐसा कुछ हुआ है यहां तो वह हमको पता होना चाहिए ने क्या ऐसा हो रहा है वह पता नहीं लगता है कि कहां क्या क्या विचार मांगा गया है क् वो नए विचार का पता नहीं लगता है तो वो पता या तो पब्लिसिटी आपके इतनी कमजोर है आपका काम हो रहा है और पब्लिसिटी नहीं हो रही है तो ये भी एक दोश है पर मुझे लग रहा है कि पब्लिसिटी आप करेंगे नाकारापन की पब्लिसिटी करेंगे क्या आपके नाकारापन की पब्लिसिटी तो पहले ही हो रही है अपने आप हो रही है तो इसलिए इस माराजय को तो एक नया स्वरूप मिलना चाहिए और वो नेत्रितु ही दे सकता है नेत्रितु को चाहिए कि वो नया विजन नया कुछ दृष्टिकोन नये विचार पैदा करे नये प्रोजेक्ट पैदा करे यहां के लड़कों के लिए कौन से फैक्टरी आप पहाड में क्या फैक्ट्रियां नहीं लग सकती है क्या पहाड में सुर्जर लेंड में कैसे फैक्ट्रियां लगी हुई है वहों भी पहाड है तो विदेश में आप जाएए देखिए पहाडी क्षेत्र का कैसे विकास हुआ है हीमाचल में इतनी factory है कैसे लग गई cement की factory हीमाचल में हमारे यहाभी cement की कई factory लग सकती है अब उसको आपके ऑफल परियावरन production का कारण मनने लगें तो यह भी एक जबरदस्ति होगी परियावरन के नाम पर दो प्रकार के तत तो यहाँ काम कर रहे हैं एक तो हैं परियावरन विद और एक हैं परियावरन वादी जो परियावरन विद हैं वो तो जानते हैं कि परियावरन का मतलब क्या है और जो परियावरन वादी हैं वो केवल अडगा डालने के लिए हैं वो केवल ताकि विकास कारे नहों विकास कारे हो रहा है तो वहां परियावरन वादी पहुंच जाते हैं परियावरन विद जानता है कि अगर ये पेड सो वर्ष की उम्र कोगी ब्रिक्ष की भी आयू होती है ब्रिक्ष कोई अमर चीज नहीं है वो सब डेट सो साल अगर उसकी उम्र है तो खतम हो जाएगा तो खतम होने से पहले उसका उप्योग होना चाहिए और उसको रिप्लेस करने की बेवस्ता होनी चाहिए कि वहाँ दूसरा पेड लगा दिया जाए या जितने पेड हम अब काटेंगे उससे दूगने पेड पहले हम लगा लें और तब उतने पेड काटें तो ऐसी प्लैनिंग बननी चाहिए सर जब उत्राखंड बनाता था उसको जो राजधानी मिली वो अईस्ता ही राजधानी मिली और उसके बाद गैर सेंड को लेकर लगातार आंदोलन हुए अब गैर सेंड ग्रिस्म कालें राजधानी बना दी गई है राजधानी को लेकर आप किस तरीके से देखते हैं ठीक है अगर बना दी गई है तो आप पहले राजधानी के लिए संसादन ऐसा बनाई है आप रेल ले जाएए न वहां तक अब रेल जा रहे है बदरिनाथ तक तो बदरिनाथ से कितने दूर है गैर सेंड करण परियाग में आप रेल लाइन ले जाकर करके कनेक्ट करिये राजधानी को रेल लाइन से तो किसी को शिकायत नहीं रहेगी उदर चे को माँ से एक रेल लाइन ले आईए गैर सेंड तो कुछ रेल का तो काम ही नहीं हो रहा पहाड़ों में रेल का काम अंग्रेजों ने थोड़ा बहुत शुड़ू किया था आप आपने क्या किया कोई नया टाउन्शिप बसाई क्या आजाद भारत में पहाड़ों में किसी ने किसी भी सरकार ने कोई नई टाउन्शिप आई नहीं हमारे परेटन का कोई नया केंदर नहीं बना परेटन के लिए सुविधाय नहीं है तीर्थाटन को ही परेटन मान लिया गया है ये एक छोटी सोच है परियटन एक अलग चीज़ है आदमी की शादी होती है वो गूमना चाहता है कुछ दिन वो जाना चाहता है कहीं थोड़ा आराम किसे अपनी पत्नी को और खुद को गूमाना चाहता है तो ऐसे स्थन हमें भी किसित करने चाहिए सुन्दर स्थन केवल मसूरी के भरों से नहीं चलेगा केवल नेंताल अलमुडा के भरों से नहीं चलेगा इसलिए पहाड में नए नए टाउन्शिप बसाई जानी चाहिए स्मार्ट सिटी केवल देहरदून को ना बनाया जाए बलकि नए टाउन्शिप को स्मार्ट सिटी का रूप दिया जाए नई टाउंशिप बनाई है ना आप किसने रोका है लेकिन वो द्रिष्टी नहीं है नेत्रित तुम्हें जाए उसकिर्टी के संड़क्षन के लिए काम हुआ है या फिर जो बात कई जा रही है हमारे जो गडवाली कुमाउनी जौन सारी भासा आउसको अाटवी अंसुची में डालने की बात है कि उसो भासा का दर्जा दिया जाए देखे ये भाषा का समस्या थोड़ी बड़ी बिकट है और बड़ी समस्या ये कोई छोटी समस्या नहीं है जो दुनिया में एक आंकड़ा तो ये है कि रोज तीन सो भाषाएं चार सो भाषाएं मर रही है बहुत सारी भाशाएं हैं देश में विदेश में प्रदेश में जिनका हम नाम तक नहीं जानते हैं हम सिर्फ जौनसारी और कुमाउनी और गड़ वाली जानते हैं लेकिन अगर आप उत्तरकाशी का एक खेतर है उसका क्या नाम है जो रुमाई के बगल में है गेह मोरी नहीं उधर है हिमाचल से लगने वाला खेतर है आराकोट बंगान आराकोट बंगान है तो आराकोट बंगान के अलग बोली है रवाई के अलग बोली है जौनसार के अलग बोली है इसी तरह भोटिया बोली हमारे आलग है रंग भाशा और हमारे कुमाउं में ही करीब चार पांच बोलियां होंगी तरह की बोलियां होंगी लेकिन इन बोलियों का एक ही संपर्क स तूत्र है वो है लिपी तो लिपी यह है देवनागरी लिपी नेपाली भी देवनागरी में लिखी जाती है हिंदी भी देवनागरी में लिखी जाती है चतिसगडी भी देवनागरी में लिखी जाती है और गड़वाली और जौनसारी भी देवनागरी लिपी में लिखी जा तो हमको यहां की लोकल बोलियां पढ़ने में दिकत नहीं होती, क्योंकि हिंदी सब जानते हैं, हिंदी के अक्षर वहां लगे हुए हैं, यानि हिंदी के नहीं वो अक्षर संस्कृत से आये हैं, लेकिन वो लगे हुए हैं वहां तो हम पढ़ लेते हैं, पर उसका अरत नहीं पाए हैं, इसकूल भी है और उसके अलावा आप उसके अलग प्रियोग शालाएं भी बना सकते हैं, समाज में कोई एक ऐसी लाइबरीरिय स्थापित कर सकते हैं, एक पुस्तकाले जहां लोग साम को जाएं, बैठें, चीजों को पढ़ें, उन भाशाओं को जानें, पर ऐसे क आपको देश के लिए, प्रदेश के लिए, एक कॉमन लेंग्वेज तो बनानी पड़ेगी, कॉमन लिपी तो रखनी पड़ेगी, जो कि सब लोगों के काम आ सके. अगर बात करें किर्सी की, तो जब हमारे उत्राखंड में पहाडी छेतर में किर्सी को लेकर बहुत प्रियोग हुए हैं, चाहिए अगर आप मादू सिंग भंडारी की बात कर लो, जाए जीतू बगरवाल की बात कर लें, लेकिन उत्राखंड बनने के बाद आपको क्या ल आने के लिए काम किया, क्रिशी में नई फसलें और नए बीज नहीं इंट्रड्यूस करा मादू सिंग भंडारी जी ने, एक पानी की समस्या पर जूज है थे, इसलिए उनका नाम है, और वो अब चलो उस समस्या को अगर आप उपलब दीमान लेते हैं, तो फिर आज की समस होते थे, वो लुपत हो गए, उनकी पर जाती, वो टेहरी के आम, टेहरी के केले, और नई फसलें क्या पैदा की हैं, पंतनगर विशुविद्याले ने, नई फसलें क्या पैदा की हैं, क्या सोयविन, सोयविन तो नहीं होता है पहाड़ों में, आपने पहाड़ के बीजों में करांतिकारी परिवर्तन लाया जाए क्यों नहीं उनका डबलमिंट क्यों नहीं जंगोरे का पौधा छोटा बना दिया जाता है और बीज बड़ा उसका दाना बड़ा बना दिया जाता है क्यों नहीं जंगोरे के सारे कबच धीले करके उसको दो कबच का बना दिया जाए उसमें आठ का बच होते हैं, और उसको कूटने में बहुत परिशानी होती है, या तो फिर आप जंगोरी कूटने की मशीन लाइए, तो जंगोरा, कोदा, हमारी जो पहाडी फसले हैं, उनके बीजों का कोई नया कल्चर नहीं create किया गया है, परिशकार नहीं हुआ उन बीजो में साइटिफिक प्रियोगों के आवश्यक्ता है, और पंतनगर विशुवी द्याले को चाहिए कि पहाडी बीजों पर काम करें, पहाडी बीजों पर एक अलग ब्रांच बनाएं, और पंतनगर नहीं बना सकता है, तो नया विशुवी द्याले खोला जाए अग्रिकलचर University दी जाए दूसरी और वो पहाड केवल पहाड पहाडी बीजों के संद्रेक्शन पर और उनके विकास पर और उनका नया संस्करण पैदा करने पर अपना काम करें बिल्कुल कहीं न गई साफ है कि जो हमारा नेत्रत्व है अब बात उस पर आती है कि हमारे नेत्रतों की इच्छ सक्ति क्या है डबलमेंट के भी बहुत सारी जिरोत है चाहे किर्सी को लेकर हो चाहे प्रेटन को लेकर हो जो जगुरी जी का कहना है कि इससे बड़ा तो यूपी का समय था जहां पर बदलाव भी होते थे और जो नीतियां आज थी वो यहां तक जाए रखेवा तो उनीखश थी खाहे हो जो एario जड़ी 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 कि लेकर है तो आप चाहे जड़ी जो भी जावी एनद्विशद, जाएन पीज़ी जा जो बहुता आबलमेंट के भी कि उिस्च समय ख़वादा ूबलमेंट हो चाहे हो प्रोबलमेंट के जाज़